पानी पीते रहना चाहिए भाई, पानी बहुत ज़रूरी है। लास्ट वीक हमने बात की थी स्टूडियो सेटअप्स के बारे में और उसमें आपने तीन सेटअप्स को देखा जो मैंने आपको बताए। काफ़ी लोगों ने फर्स्ट और सेकंड सेटअप चूज़ किया which is a good thing क्योंकि वो बजट फ्रेंडली थे। बट एक चीज़ मैंने डिस्कस नहीं की और वो आज डिस्कस करूंगा। अब लास्ट वीडियो में जो चीज़ मुझे लगा मैं डिस्कस नहीं कर पाया या मुझसे रह गई वो थी साउंड प्रूफिंग, कि किस तरह से आप अपने रूम को जो है SOUNDPROOF कर सकते हो, किस तरह से उसे अकूस्टिकली ट्रीट कर सकते हो ताकि आप जब रिकॉर्ड करो तो किसी तरह की भी रिफ्लेक्शंस ना हो, कोई रीवर्ब ना हो। बाय the way, जिनको रीवर्ब नहीं पता, जब आप बोलते हो तो आपकी आवाज़ जो है गूंजती है, उसे हम एको कहते हैं या फिर हम म्यूजिक में उसे रीवर्ब भी कह देते हैं। तो अपने रूम को करना चाहिए थोड़ा सा SOUNDPROOF ताकि आपकी रिकॉर्डिंग्स जो हैं क्लियर आए और उसमें किसी तरह की भी डिस्टर्बेंसेज या रिफ्लेक्शंस या कुछ अजीब अजीब आवाज़ें ना हो। ऑलराइट, सो SOUNDPROOFING की हम बात करते हैं, बट उससे पहले मैं थोड़ा सा आपसे डिस्कस करना चाहूँगा कि किस तरह से आपको अपनी रिकॉर्डिंग्स करनी चाहिए, उसमें किसी तरह की भी रिफ्लेक्शंस या कोई अजीब आवाज़ें ना हो, आपकी क्लीन वोकल साउंड्स या आपकी इंस्ट्रूमेंट जो आप रिकॉर्ड कर रहे हो सिर्फ वही हो। रूम अकूस्टिक्स की बात करेंगे, बट उससे पहले ज़रा माइक की बात कर लेते हैं। काफ़ी लोगों को ये कन्फ्यूजन है कि कौन सा माइक लेना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ कि कंडेंसर माइक्रोफोन लो, because condenser microphone बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है, उसमें आवाज़ बहुत अच्छे से रिकॉर्ड हो जाती है और वो आपकी हल्की हल्की जो आप बोल रहे हो चीज़ें और जो आप you know कभी कभी हम जब गा रहे होते हैं तो हमारी आवाज़ कहीं कहीं बहुत सेंसिटिवली you know निकलती है या कहीं कहीं हमारी आवाज़ की वॉल्यूम बहुत लो होती है या ज़्यादा होती है, तो वो जो छोटी छोटी डिटेल है आवाज़ की वो कैप्चर कर लेता है। डायनामिक माइक्रोफोन वो नहीं कैप्चर कर पाता। डायनामिक माइक्रोफोन वो होता है जो आप स्टेज पे पकड़ के गाते हो, वो उसको डायनामिक माइक्रोफोन बोलते हैं। वो बहुत ही ज़्यादा डायरेक्शनल होता है, उसके जो बिल्कुल जो पास जो सोर्स होगा आवाज़ का उसी को कैप्चर करेगा, बट वो इतनी डिटेल नहीं होती, उसमें जो हाइज इतने ज़्यादा अच्छे से कैप्चर नहीं होते। कंडेंसर माइक्रोफोन में हाइज बहुत अच्छे कैप्चर होते हैं और इनफैक्ट लोज भी काफ़ी हद तक कैप्चर हो जाते हैं। सो मैं हमेशा कहता हूँ कि कंडेंसर माइक्रोफोन में आप इन्वेस्ट करो, काफ़ी अच्छे ऑप्शन है कंडेंसर माइक्रोफोन्स के, आप ले सकते हो। सो कंडेंसर माइक्रोफोन आपने ले लिया। अब कंडेंसर माइक्रोफोन को आप प्लेस कर रहे हो रिकॉर्डिंग के लिए, तो सबसे पहले आपने ये ध्यान रखना है कि उसके ऊपर एक पॉप फिल्टर लगाओ। अब जिसको पॉप फिल्टर नहीं पता, पॉप फिल्टर एक रिंग होता है जिसके अंदर एक बहुत ही पतला सा कपड़ा लगा होता है जो बेसिकली आपकी जो मुंह से निकल रही हवा या कोई भी प या फ ये साउंड्स को रोक लेता है। और क्योंकि वो माइक इतना ज़्यादा सेंसिटिव होता है तो उसमें वो फ और फ फ ये साउंड्स कैप्चर नहीं होती, because वो जो कपड़ा बीच में लगा होता है वो उसको रोक लेता है। तो आपकी जो साउंड जो रिकॉर्डिंग हो रही है, जो आपकी वोकल्स रिकॉर्ड हो रहे हैं, वो ज़्यादा क्लीन रिकॉर्ड होते हैं, because ये प फ फ फ फ ये आवाज़ें बहुत गंदी लगती है रिकॉर्डिंग में और मिक्सिंग में इनको ठीक नहीं कर सकते। सो हमें कोशिश करनी है कि हम इन आवाज़ों को ना रिकॉर्ड करें जो हमारी फ फ फ आवाज़ें हैं, तो ये पॉप फिल्टर से हम इसको रोक सकते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया, जो पॉप फिल्टर होता है वो रिंग स्टाइल होता है। बेसिकली आपके माइक्रोफोन और आपके बीच में वो आ जाएगा, माइक के बिल्कुल सामने लग जाएगा और आप उसमें से बोल सकते हो। और कई बार पॉप फिल्टर्स माइक के ऊपर भी लग जाते हैं, जैसे कि ये वाला। इसमें आप देख सकते हो ये माइक है मेरा, कंडेंसर माइक्रोफोन है B two pro from Behringer, और इसके ऊपर मुझे ये पॉप फिल्टर मिला। बेसिकली ये इसके ऊपर जस्ट लाइक अ कैप ये लग जाता है और ये मेरी जो फ फ फ फ फ साउंड्स को रोक लेगा। सो मेरे मुंह से कोई भी निकली अजीब आवाज़, हवा, कुछ भी रिकॉर्ड नहीं होगी, बहुत साफ वोकल्स रिकॉर्ड होंगे। सो इसे बोलते हैं पॉप फिल्टर। सो दो तरह के पॉप फिल्टर्स होते हैं, एक तो रिंग टाइप का और एक इस तरह का कैप स्टाइल का जो पॉप फिल्टर आप लगा सकते हो। जब आपने माइक सेंटर में प्लेस कर लिया और आप रिकॉर्डिंग करने वाले हो, तो काफ़ी लोग ये गलती करते हैं कि रिकॉर्डिंग करते करते वो अक्सर कई बार आंखें बंद कर लेते हैं, कई बार उनका ध्यान नहीं होता, वो मुंह अपना कभी इधर कर लेंगे या इधर कर लेंगे। बिकॉज होता क्या है, रिकॉर्डिंग करते टाइम वो जब परफॉर्म कर रहे होते हैं तो एनर्जी से भर जाते हैं और उनको ये नहीं पता लगता कि माइक तो यहाँ था, तो करते करते कभी इधर देखने लग जाएंगे, कभी यहाँ देखने लग जाएंगे, करते करते एकदम फ्लो में, फील में जाते जाते मतलब मुंह अपना जो जो डायरेक्शन थी उसको हटा के इधर उधर कर लेंगे, जो कि नहीं करना है, बिकॉज वो माइक इतना सेंसिटिव होता है, वो उस चीज़ को उठा लेगा। अगर आपने मुंह से थोड़ा सा भी इधर किया तो आपकी जो वोकल है उसमें फ़र्क आ जाएगा, उसमें चेंज हो जाएगा, जो उसका गेन है, जो उसकी वॉल्यूम है बहुत ज़्यादा डिप हो जाएगी, या उसमें टोन चेंज भी हो सकती है, बहुत चीज़ें होती है। सो अपना मुंह हमेशा सीधा रखो। कई बार ये भी लोग करते हैं जो फ़ोन में से पढ़ते हैं, जो रैप कर रहे हैं, फ़ोन इधर रखा होता है या पकड़ा होता है और you know mic यहाँ पे होता है और उसको देख देख के रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो यहाँ देखते देखते रिकॉर्ड करते हो तो आवाज़ तो यहाँ जा रही है, माइक यहाँ पे, तो वो कैसे होगा। सो हमेशा अपना मुँह सीधा रखो, फ़ोन को चाहे ऐसे सामने रख सकते हो या बेटर तो ये होगा रैप को याद कर लो यार, याद करके करना चाहिए। सो याद कर लो रैप को और सीधा अपना जो परफॉर्मेंस है बिल्कुल सीधा माइक में देनी है, कहीं इधर उधर नहीं देखना। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, मत करो। अगर आपका पॉस्चर सही है, आपकी माइक प्लेसमेंट सही है और आपकी माइक जो आपके बिल्कुल जो चिन लेवल पे आना चाहिए, अगर आपका माइक यहाँ इस लेवल पे आपने रखा हुआ है तो काफ़ी अच्छी रिकॉर्डिंग होगी। तो कोशिश ये करो आपकी चिन लेवल पे माइक्रोफोन हो और आप बिल्कुल उसमें डायरेक्टली फेस कर रहे हो, आपका फेस बिल्कुल उसके सीध में है और बीच में पॉप फिल्टर होगा और आपकी जो रिकॉर्डिंग्स काफ़ी अच्छी होंगी। बाय द वे, अगर ऊपर पंखा चलता है और नीचे रैपर रिकॉर्ड करता है तो रैपर को सबसे पहले पंखा ऑफ करना चाहिए, बिकॉज वो जो कंडेंसर माइक्रोफोन है वो इतना ज़्यादा सेंसिटिव है कि वो हवा की साउंड भी कैप्चर कर लेगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। वरना जब आप रिकॉर्डिंग सुनोगे तो बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा नॉइज होगी, वो पंखे की हवा जो है बैकग्राउंड में भरी भरी इस तरह से साउंड आएगी। और अगर एसी भी चल रहा है तो एसी को भी बंद कर दो। कई लोग एसी ऑन करके रिकॉर्ड करते हैं, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, एसी की भी साउंड रिकॉर्ड होती है। मुझे पता है गर्मी है, बट साफ रिकॉर्डिंग के लिए इतना सेक्रीफाइस तो करना पड़ेगा। तो अपने फैन को ऑफ कर दो, अपने एसी को ऑफ कर दो और अपना मुंह बिल्कुल सीधा रखो माइक पे, इधर उधर नहीं देखना है, और बीच में पॉप फिल्टर जरूर लगा लेना।
बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा आपकी वोकल रिकॉर्डिंग्स में। सबसे पहले बात करते हैं जो प्रॉपर स्टूडियोज होते हैं वो किस तरह से अपना अकूस्टिक्स करते हैं, यानी कि किस तरह से साउंड ट्रीटमेंट वो करते हैं। अब मैं यहाँ पे शाउट आउट देना चाहूँगा मेरा कारपेंटर, मेरा भाई जस्सी, जिसने ये स्टूडियो डिज़ाइन किया। यहाँ पे सारी जो भी उसने अकूस्टिक्स, जो साउंड ट्रीटमेंट थी वो की। अब उसने क्या किया मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये चीज़ प्रोफेशनल स्टूडियोज में भी की जाती है। एक लकड़ी का फ्रेम बनाया जाता है, उसके अंदर रॉक वूल को भर दिया जाता है। जो लकड़ी का फ्रेम होता है बेसिकली ढाई या तीन इंच जो है मोटी लकड़ी का जो फ्रेम होता है, और उसको एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में बना लिया जाता है। जो आपकी दीवार होती है उसकी लेंथ के जितना, और चौड़ाई आप जो उसकी है करीब तीन फीट या चार फीट रख सकते हो, depending on the length of the room. So वो जो फ्रेम होता है उसके अंदर भरी जाती है रॉक वूल, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी दिखाई थी। वो जो दो या तीन इंच की जो रॉक वूल है वो उस फ्रेम में भरी जाती है। वो काम करती है इंसुलेशन का। बहुत ही अच्छा एक साउंड इंसुलेटर है वो रॉक वूल। उसमें से साउंड नहीं पास हो सकती, बहुत ही मुश्किल है साउंड को उसमें से निकल के जाना। तो वो लगाओ अगर आप लगाना चाहते हो, बहुत ही अच्छी ऑप्शन है। उसमें तीन चार तरह की वेराइटीज़ आती है, आप ट्राई कर सकते हो। वो फ्रेम में आपने जब रॉक वूल भर ली तो उसके ऊपर लगेगा कपड़ा। जो जो कपड़ा होगा वो बेसिकली सोफे जो लोग बनाते हैं, सोफा का जो कपड़ा बेचते हैं वहाँ पे वो कपड़ा मिल जाता है। वहाँ से आप कपड़ा लेके वो फ्रेम के ऊपर लगा सकते हो। और बैकग्राउंड में जूट का कपड़ा लगा सकते हो, because background में हमें कोई फैंसी कपड़ा लगाने की जरूरत नहीं है, because वो तो दीवार के साथ टच हो जाएगा। सो बैकग्राउंड लगा लो आप जूट का कपड़ा, और आगे लगा लो आप जो अपना फैंसी कपड़ा जो भी कलर का आप चाहते हो वो लगा सकते हो। तो ये जो रॉक वूल के जो पैनल्स बन जाएंगे, बेसिकली जो फ्रेम जो आपने बनाया था उसमें भरा, इसको बोलते हैं पैनल्स। तो अकूस्टिक पैनल्स को आप दीवार पे अपने अटैच कर सकते हो। सो थ्रू आउट अपनी चारों दीवारों पे लगा लो और आपका रूम एकदम से साइलेंट हो जाएगा, एकदम से अकूस्टिकली ट्रीटेड हो जाएगा। अब ये तो बात हो गई आपके स्टूडियो की, जिसमें आपने प्रॉपर पैनल्स लगाए और रॉक वूल से उसको भर लिया और बहुत अच्छी इंसुलेशन हो गई। अब ऑब्वियसली इस तरह के साउंड ट्रीटमेंट में पैसा लगेगा, आपको इतनी सारी चीजें लेनी पड़ेंगी, थोड़ा सा बजट इन्वॉल्व है। बट अगर आप पैसा नहीं खर्चना चाहते ज्यादा तो जो सेकंड ऑप्शन है वो है जुगाड़ वाली। दो तीन चीजें आपको बताऊंगा जो शायद आपको हेल्प करेंगी और आप शायद ये चीजें अरेंज कर सकते हो ईजिली। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, जो आपका रूम है उसमें हमें भरनी है कुछ चीजें। अब ये चीजें हो सकती हैं एक बेड या फिर एक सोफा, मतलब ऐसी चीजें जिन पे थोड़ा बहुत कपड़ा लगा हो, क्योंकि वो चीजें साउंड को अब्जॉर्ब कर लेंगी। आपके रूम में अलमारियां भी हो सकती हैं, ऑब्वियसली वो रिफ्लेक्शन करेंगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम दे सकती हैं, because hard surface जो होगी वो रिफ्लेक्ट करेगी साउंड को। सो हमें हार्ड सरफेस को किसी तरीके से कवर अप करना है। सो जो हार्ड सरफेसेज हैं उसको कवर अप करने के लिए जो मैंने जुगाड़ लगाया, मैंने सिंपल कुछ नहीं किया ज़्यादा, मैंने सारी दीवारों पे कर्टन्स लगा दिए। जब मैंने चारों दीवारों पे पर्दे लगा दिए तो उन्होंने साउंड अब्जॉर्प्शन का काम किया। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, जो कपड़ा होता है वो साउंड अब्जॉर्ब कर लेता है काफ़ी हद तक। तो जो आपका पर्दा होगा, जो कर्टन, उसमें आपने देखा होगा ऐसे वेव्स बनती हैं। कपड़ा जब हम एक साथ इकट्ठा कर देते हैं पर्दे को, बिल्कुल स्ट्रेट नहीं खोलते, जब वो थोड़ा सा मतलब कम खोला होता है तो वो कपड़ा ऐसे उसमें वेव्स बनती हैं। तो जो वेव्स होंगी कपड़े की, यानी कि जो उसमें सिलवटें होंगी, वो आपकी आवाज़ को, उसमें जो आवाज़ उसमें से जाएगी और वहीं पर कहीं ना कहीं अब्जॉर्ब हो जाएगी काफ़ी हद तक। तो वो कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेगा जो कर्टन होगा।
तो जो कर्टन आप लगा रहे हो उसको आप डबल लेयर कर सकते हो, उसके पीछे एक एक्स्ट्रा कपड़ा लगा सकते हो। साउंड को अब्जॉर्ब करने वाले स्पेशल कर्टन्स भी आते हैं जो थिएटर्स में लगते हैं, आप वो भी ट्राई कर सकते हो। बट अगर आपका बजट उतना नहीं है, वो महंगा कपड़ा लग रहा हो, तो आप सिंपल जो है पर्दे लगा सकते हो, जो घर में नॉर्मल हम ड्राइंग रूम्स में या बेडरूम्स में लगाते हैं। अक्सर हम विंडो के आगे लगा देते हैं, बट आप कुछ मत करो, आप सिंपल अपनी रॉड लो, जो जो पर्दे टांगने वाली रॉड्स होती हैं, चारों दीवारों के ऊपर लगा दो और उसमें जो है पर्दे टांग दो। मैंने ये पर्सनली सेटअप किया हुआ था। मुझे शुरू शुरू में लगता था कि थोड़ा अजीब लगेगा, पता नहीं किस तरह के लगेंगे यार कि सारी दीवारों पे you know पर्दे लगे हुए हैं और इनफैक्ट जो अलमारियों के आगे भी पर्दे जो है उनको कवर कर रहे हैं। बट ट्रस्ट मी, जब मैंने ये बनाया और मैंने देखा, मेरा जो वो रूम था एकदम उसका नक्शा चेंज हो गया। जो भी आता था रूम में वो ये कहता था कि यार ये कैसे बनाया आपने, क्या इतना सुंदर लग रहा है, बहुत अच्छा मतलब आपने चीज़ क्या रखी है। तो पर्दे जो हैं आपकी साउंड अब्जॉर्ब करेंगे। अब अगर आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो और आपको फिर भी लग रहा है कि यार अभी भी आवाज़ में थोड़ी बहुत रिफ्लेक्शंस हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं और थोड़ा सा साइलेंट हो सकता तो बेटर होता, तो उसके लिए मैं आपको एक और बढ़िया प्रोडक्ट दिखाऊंगा। इसे कहते हैं वॉक्स गार्ड। ये बेसिकली लग जाता है आपके माइक के साथ। जो आपका माइक होगा, कंडेंसर माइक, वो यहाँ पे प्लेस हो जाएगा इसके बीच में। और ये बेसिकली है अकूस्टिक फोम से बना हुआ, बहुत ही स्पेशल फोम जो हाई एंड स्टूडियोज़ में लगती है, वो यहाँ पे फोम इन्होंने लगाई है। तो यहाँ पे जो फोम है ये आपकी साउंड अब्जॉर्ब कर लेगी और किसी तरह की भी रिफ्लेक्शंस नहीं आएंगी। और जो आपका बूम स्टैंड होता है उस पर ये आराम से फिट हो जाएगा। इसके साथ ज़मीन आसमान का फ़र्क हो जाएगा, ट्राई करना, ट्रस्ट मी। तो ये जो वॉक्स गार्ड है बहुत ही लाइट वेट है, स्टैंड के ऊपर लग जाएगा जैसे मैंने बताया, बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट चीज़ है, इसको आप कहीं भी ले जा सकते हो। इनफैक्ट जो प्रोड्यूसर्स आजकल क्या करते हैं, इसको साथ रखते हैं, कई बार किसी होटल में ठहरे हैं, वहीं पे रिकॉर्डिंग करनी है, इसको लगाया माइक के साथ, और क्योंकि वो होटल रूम्स इतने अच्छे ट्रीटेड नहीं होते तो माइक इसके साथ लगाते हैं, ये ऑटोमेटिकली जो है माइक के इर्द गिर्द एक अच्छा sound proof you know situation create कर लेता है। तो बहुत अच्छी चीज़ है, आप ये ट्राई कर सकते हो। वॉक्स गार्ड ऑनलाइन मिल जाएगा, मैंने ये बजाओ डॉट कॉम से लिया था वेबसाइट से। बाय द वे ये वीडियो उनसे स्पॉन्सर्ड नहीं है, बट आप ये ले सकते हो। इसे बोलते हैं Vox guard, V O X guard, G U A D, sorry G U A R D. So Vox guard आप इसे ले सकते हो, बहुत अच्छी चीज़ है। कंडेंसर माइक्रोफोन यहाँ लगेगा बीच में। तो ये सब जुगाड़ करके आप अपने रूम को ट्रीट कर सकते हो, soundproof कर सकते हो और अपनी रिकॉर्डिंग्स को सुधार सकते हो। तो जिन लोगों के पास ज़्यादा बजट नहीं है, पर्दे वाली ऑप्शन ट्राई करो, सारे कमरे में पर्दे लगा दो, कुछ नहीं करना, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव, बहुत ही ज़्यादा। इसी के साथ आज की वीडियो में करूंगा खत्म। आने वाली वीडियोस में कुछ और टॉपिक्स पे डिस्कशन करेंगे। आप क्या देखना चाहते हो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना, और इसके अलावा आप मेरे Instagram पे भी मुझे DM कर सकते हो। हमेशा की तरह माई आईडी इज़ 5iveSkilla, वहाँ जाओ, मुझे DM करो, मुझे फॉलो करो। मुझे कुछ पूछना चाहते हो, मैं वहाँ Instagram पे हमेशा अवेलेबल रहता हूँ, ऐसे रिप्लाई करता हूँ, कभी भी मेरी रिप्लाई में कभी भी जी डिले नहीं आएगा। सब्सक्राइबर्स को तो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी भाई, उनको सबसे पहले रिप्लाई जाता ठा करके। So that's it for today's video. आज की वीडियो यहीं खत्म करते हैं। Thank you so much for watching, और मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में अगले हफ्ते हर बुधवार एक नई video. Thank you so much for watching and I will see you in the next one.